तो देखो भाई अपना ना संडे का तो इंतज़ाम हो गया है, ठीक है, देखने का भी, मैच देखने का भी और यहाँ से खेलने का भी, क्योंकि मैच है यहाँ से भाई पाकिस्तान वर्सेस इंडिया ए के बीच में, ठीक है, India A versus Pakistan A के बीच में एसीसी एमर्जिंग एशिया कप का ये फाइनल मैच रहने वाला है। वाला पहले तो कोई कवर नहीं किया, हाँ टूर्नामेंट चल रहा था पहले कवर नहीं किया, बट आखिरी मैच है, बड़ा इंटरेस्टिंग है, देखेंगे क्या कुछ कहानी है और क्या कौन से प्लेयर जो है निकल कर आते हैं जो भाई बहुत बढ़िया कर रहे हैं इंडिया की तरफ से एंड पाकिस्तान की तरफ से भी ऑब्वियसली काफ़ी सारे प्लेयर है। और ऑलरेडी इन दोनों टीम्स का मैच एक बार हो चुका है इमर्जिंग कप में, और जिसमें कि इंडिया बड़ी आसानी से जीत गई थी, ठीक है। अब आज से आज भी वापस से, क्योंकि आज तो फाइनल है, आज भी वापस से वैसा ही होगा या फिर कुछ अलग चीज़ें वो डिस्कस करेंगे और कैसे टीम बना सकते हो, कौन से प्लेयर्स लेकर किन के ऊपर आपको रिस्क लेना है, कौन से ग्रैंड लीग में, कौन से स्मॉल लीग में, तो सारी चीज़ें करने वाले डिस्कस। तो वीडियो को जो है आखिर तक देखना, आखिर तक देखोगे तभी सारी चीज़ समझ में आएगी। एंड साथ साथ वीडियो लाइक ज़रूर कर देना, ठीक है, पसंद आए तो, और सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है चैनल को तो फटाफट सब्सक्राइब भी कर लो एंड Telegram Channel भी ज़रूर ज्वाइन कर लेना, लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। सभी जो इंपॉर्टेंट चीज़ें ना आपको वहीं देखने को मिलती है, ठीक है। इंपॉर्टेंट चीज़ें हुई, टीम्स हुई या फिर कोई भी न्यूज़ आती है तो सब चीज़ें आपको वहीं देखने को मिलती है। लिंक डिस्क्रिप्शन में भी है और साथ ही साथ आपको फर्स्ट कमेंट में भी पिन मिल जाएगा, तो ज़रूर से ज्वाइन कर लो। अब आते हैं इस ग्राउंड की बात करें तो भाई यहाँ पर मैं आपको वैसे टोटल नहीं बता रहा हूँ क्योंकि दूसरे मैचेस काफ़ी हुए, ठीक है, मेंस ओडीआई काफ़ी मैचेस हुए, बट अभी ये कि इमर्जिंग एशिया कप है तो यहाँ पर ना अभी इस कप में चार मैच हुए हैं जिसमें कि दो बैटिंग फर्स्ट और दो जीते भाई बैटिंग सेकंड करने वाली टीम ने। नॉर्मली देखा जाए तो स्ट्रॉन्ग टीम ने मैचेस विन करे हैं यहाँ पे, ठीक है। अब यहाँ पे अगर देखते हो अब अब 21 जुलाई को ये सेमीफाइनल टू हुआ था, ठीक है, इंडिया वर्सेस बांग्लादेश ए के बीच में। इंडिया ए ने 211 बनाए थे और ऑल आउट हो गए थे, ठीक है। बांग्लादेश ए भी काफ़ी अच्छा चल रही थी बट बाद में फिर वो बिखर गए एकदम बढ़िया तरीके से, 160 ही बना पाए, चार विकेट पेस के थे, 15 विकेट स्पिन के देखने को मिले थे। श्रीलंका है, विकेट तो स्पिन के आने ही है, ठीक है। उन्नीस जुलाई को मैच था पाकिस्तान और इंडिया के बीच में, पाकिस्तान ने 205 बनाए थे, इंडिया ने बड़ी आसानी से चेज किया था, सात विकेट स्पिन के थे, पाँच विकेट पेस के देखने को मिले थे। अट्ठारह जुलाई को मैच हुआ, श्रीलंका ने 259 बनाए, ओमान को इन्होंने 42 रन पर ही ऑल आउट कर दिया सिर्फ, जिसमें कि भाई सात विकेट पेस के थे, ग्यारह विकेट स्पिन के थे। और सत्रह जुलाई को मैच हुआ जिसमें नेपाल ने वन सिक्सटी सेवन बनाया, इंडिया ने चेज कर दिया सही तरीके से, छः विकेट पेस के थे और पाँच विकेट स्पिन के देखने को मिले थे, ठीक है। तो भाई मोस्टली सभी जो मैचेस है ना, चारों के चारों मैचेस में स्पिन ने बहुत बढ़िया परफॉर्मेंस यहाँ से दिखा है। और अभी तो जैसे जैसे मैचेस आगे बढ़ते जा रहे हैं वैसे वैसे स्पिन के विकेट्स भी देखो काफ़ी ज़्यादा हो चुके हैं, ठीक है। और दोनों ही टीम्स के पास में जो स्पिनर विकेट ले रहे हैं ना वो बहुत बढ़िया है, दोनों टीम के पास है भाई जो स्पिनर्स हैं उन्होंने ही अच्छा परफॉर्मेंस किया है बॉलिंग सेक्शन में। अब देखो ये तो हो गए भाई पिछले चार मैचेस, टोटल विकेट्स अगर आप देखते हो इनके तो फर्स्ट इनिंग में स्पिन के तेईस विकेट है, सेकंड इनिंग में स्पिन के पंद्रह विकेट है, कुल मिलाकर भाई अड़तीस विकेट स्पिनर के हैं और मात्र यहाँ से बाईस विकेट पेसर्स के देखने को मिलते हैं। वो भी पेसर्स ने फर्स्ट इनिंग में विकेट निकाले, सेकंड में तो वो भी नहीं आए ज़्यादा।
अब अगर आते हैं अपनी टीम के ऊपर, रिसेंट फॉर्म देखोगे तो वो चार मैचेस का लिखा हुआ है जो भाई इन्होंने इस टूर्नामेंट में खेले हैं, ठीक है। क्योंकि बा, बाकी जो उनका पिछला फॉर्म है वो तो मैं बोल रहा हूँ बहुत ही ज़्यादा पुराना हो जाता है, रिसेंट तो फिर वही है ना जो इन्होंने भाई इस टूर्नामेंट में कैसा खेल के दिखाया है। तो उसमें साई सुदर्शन है भाई जिन्होंने अब तक दो मैच तो बहुत बढ़िया खेले, पहले मैच में फ्लॉप हो गए थे बट उसके बाद के 58 बनाए, 104 बनाए थे इन्होंने अगेंस्ट पाकिस्तान, ठीक है। जो दो सौ पाँच का इन्होंने टारगेट चेज किया था, दो सौ पाँच या दो सौ छः का पाकिस्तान के अगेंस्ट में इस कप में ग्रुप स्टेज में, उसमें एक सौ चार रन थे इनके, इक्कीस इन्होंने बनाए पिछले मैच में। अभिषेक शर्मा अभी तक कहीं ना कहीं वो ऑलराउंड परफॉर्मेंस निकालते हुए आ रहे हैं। पिछले मैच में चौंतीस रन एक विकेट है, फिर बीस रन जीरो विकेट, फिर सत्तासी रन जीरो विकेट्स और फिर उन्नीस रन एक विकेट देखने को मिलते हैं। दोनों करेंगे ओपन। तीसरे नंबर पर आते हैं निकिन जोश, जिनकी तरफ से भाई तीन मैचेस बहुत बढ़िया देखने को मिले हैं, इकतालीस, तिरेपन, सत्रह, तो टॉप थ्री काफी बढ़िया है इंडिया की तरफ से। वहीं यश धुल है बढ़िया, जिसमें भाई एक सौ आठ इन्होंने बनाए हैं, एक मैच में इक्कीस नॉट आउट थे और पिछले मैच में डूबती नैया को यहाँ से यश धुल ने ही बचाया था। छियासठ प्लेयर ऑफ द मैच भी रहे थे अगेंस्ट बांग्लादेश। बाकी निशांत संधू ये थोड़ा नीचे भी आ सकता है वैसे बैटिंग करने, पराग को ऊपर भेजा जा सकता है, ध्रुव जुरल को ऊपर भेजा जा सकता है, ठीक है, संधू नीचे हो सकते हैं। बट अगर आप संधू का विकेट देखोगे तो भाई कुल मिलाकर बंदा चार मैच में दस विकेट निकाल चुका है, ठीक है। यही है स्पिनर जो बढ़िया कर रहे हैं, लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स। बाकी रियान पराग आते हैं, ये बीच बीच में क्या है कि बॉलिंग भी करा दे रहे हैं, तो एक विकेट है, एक ही मैच में इनकी बैटिंग आई जिसमें इन्होंने बनाए हैं बारह रन, क्योंकि ज़्यादा इनको बैटिंग करने की जरूरत पड़ी नहीं। अब जिसमें आई उसमें भी रन इन्होंने फिलहाल बारह ही बनाए हैं। उसके बाद में ध्रुव जुरेल है, एक मैच में तो वह इक्कीस रन और एक में बना इन्होंने एक, बाकी दो मैच में इनकी बैटिंग वगैरह आई नहीं है। उसके बाद में हर्षित राणा, शुरुआत के दो मैचेस में तो इन्होंने विकेट निकाले, बट अभी जो रिसेंट के दो रहे हैं ना पाकिस्तान और बांग्लादेश के अगेंस्ट में, उसमें ये विकेटलेस रहे हैं। शुरुआत के दो मैच जो थे उसमें तो इनके नाम छः विकेट आ गए थे कुल मिलाकर। बाकी यहाँ से मानव सुथर है भाई, हर मैच में बढ़िया विकेट है। ये जो दोनों लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स है ना, यहाँ से एक तो सुथर और उसके बाद में एक यहाँ से निशांत संधू, दोनों के अगर आप कुल मिलाकर विकेट देखोगे इन्होंने इंडिया की तरफ से आधे विकेट निकाल रखे हैं, ठीक है। इनकी तरफ से आप देख लो तीन छः नौ विकेट इनके नाम है चार मैच में, ठीक है, दस विकेट उसने निकाल रखे हैं चार मैच में। बाकी यहाँ से हंगरगेकर है, एक मैच में पाँच विकेट है, एक मैच में तीन विकेट देखने को मिलते हैं। लास्ट मैच में विकेटलेस रहे थे, वरना उससे पहले इन्होंने भी भाई दो मैच में आठ विकेट निकाले हैं, ठीक है। पाकिस्तान के अगेंस्ट में पांच विकेट आए थे इनके। उसके बाद में यहाँ से युवराज सिंह दोदिया आपको देखने को मिलते हैं, जिनको पिछले ही मैच में खिलाया गया था। बॉलर ठीक है, ऑफ ब्रेक बॉलर है, एक विकेट इन्होंने भी निकाला था, ठीक है। तो ये है भाई इंडिया ए की तरफ से जो प्लेइंग इलेवन आ जाती है निकल कर। अब इधर से सिंपल है, साई सुदर्शन, अभिषेक शर्मा, निकिन जोस ले सकते हो भाई, अच्छा कर रहा है। उसके बाद में यश धुल आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट बनता है, निशांत संधू, ये तो आपके लिए टॉप फाइव इंपॉर्टेंट बनते ही बनते हैं। रियान पराग हुए, ध्रुव जुरल हुए, जुरल नीचे आते हैं, ठीक है। रियान पराग का कोई ज़्यादा भरोसा वैसे भी नहीं कर सकते, तो इन दोनों को कहीं ना कहीं मिस आउट कर सकते हो। बाकी हर्षित राणा, हंगरगेकर में किसी एक को ले सकते हो। मानव सुथार आपके लिए इंपॉर्टेंट बनते हैं। युवराज दोदिया को जीएल के लिए ही ट्राई कर लो तो सही है।
ठीक है। अब आते हैं अपना भाई नेक्स्ट निकल कर ओवर्स भी बताता हूँ वैसे मैं कौन कौन डाल के जाएगा। तो देखो बॉलिंग की अगर इधर से बात की जाए ना, युवराज सिंह दोदिया है, हांगर है, मानव सुतर है, हर्षित राणा है, उसके बाद में निशांत संधू है, ठीक है। ये तो हो जाते हैं पांच बॉलर। छठा बॉलर इनके पास में आ जाता है रियान पराग, जो कि चारों मैचेस में इसने बॉलिंग कराई है, विकेट हालांकि सिर्फ एक ही मैच में देखने को मिला है, ठीक है। मोस्टली आपको जो विकेट दिखेंगे वो हर्षित राणा, हंगरगेकर, मानव सुथार, निशांत संधू, पूरे 10-10 ओवर डालने वाले, इन्हीं की तरह से मोस्टली आपको विकेट जो है देखने को मिलने वाले। अब आते हैं पाकिस्तान की टीम के ऊपर कि पाकिस्तान का परफॉर्मेंस कैसा रहा है। तो इनका भी भाई India का अगर मैच छोड़ दे तो अच्छा ही देखने को मिला है, ठीक है। पिछला सेमीफाइनल ये भी बढ़िया तरीके से जीत के आए। अब अगर इसमें पाकिस्तान की प्लेइंग इलेवन की बात की जाए तो आपको यहाँ से सईम अयूब देखने को मिलते हैं, लेफ्ट हैंड बैट। अब बैटर अच्छे हैं, बड़ी इनिंग तो हालांकि इन्होंने नहीं खेली है। छप्पन, चौबीस और बाईस India के अगेंस्ट में जब मैच हुआ था तो ये जीरो पर आउट हो गए थे। उसके बाद में यहाँ से साहिबज़ादा फरहान आते हैं, सिक्सटी थ्री, थर्टी फाइव, तो बिल्कुल ही एकदम डिक्रीजिंग ऑर्डर में चल रहा है इसका स्कोर तो पहले मैच के बाद से। उसके बाद में ओमर यूसुफ है, एटी एट, जीरो, ट्वेंटी फोर और थर्टी सिक्स का स्कोर इनके तरफ से रहा है अभी तक इस एशिया कप में। बाकी उसके बाद में आता है तैयब ताहिर, पहला मैच फिफ्टी वन, पाँच रन और फिर यहाँ से छब्बीस देखने को मिले हैं इनकी तरफ से। उसके बाद में यहाँ से आते हैं कासिम अकरम, इनकी तरफ से भी कहीं ना कहीं भाई थोड़ा ऑलराउंड परफॉर्मेंस रहा है, हालांकि चले एक ही मैच में, पहले मैच में इन्होंने दस रन और छः विकेट निकाल दिए थे, सामने टीम थोड़ी सी कमज़ोर ज़रूर थी, ठीक है। उसके बाद में इन्होंने अड़तालीस रन बनाए विकेटलेस और फिर आठ रन और फिर विकेटलेस यहाँ से देखने को मिले थे। उसके बाद में आते हैं मोहम्मद हैरिस, इनके विकेट कीपर फिफ्टी टू, फिफ्टी फाइव है, बाकी फोर्टीन और नाइन का स्कोर इनकी तरफ से रहा है। बाकी देखो मोहम्मद हैरिस ज़्यादा बेहतर बनते हैं ध्रुव जुरल से, जुरल की बैटिंग आए ना आए ज़्यादा कंफर्म नहीं है, बट मोहम्मद हैरिस कहीं ना कहीं सेफ पिक बनते हैं आपके पास में विकेट कीपर ऑप्शन से, ठीक है। उसके बाद में आते हैं यहाँ से मुबाशिर खान, एक और ऑलराउंडर इनके पास में। इस ऑलराउंडर ने ज़रूर भाई आ, कासिम अकरम से तो ज़्यादा बेहतर ही किया है, बयालीस रन दो विकेट है, अट्ठाईस रन एक विकेट, एक रन एक विकेट इनकी तरफ से अभी तक देखने को मिला है। अमाद भट्ट है, राइट आर्म पेस, एक विकेट ओवर जीरो विकेट, दो ही मैच खेले क्योंकि। उसके बाद में मोहम्मद वसीम जूनियर की बात करें भाई, पहला मैच तो चमके थे, उसके बाद में तो एक ज़ीरो और ज़ीरो ही देखने को मिले विकेट इनकी तरफ से। बाकी सुफियान मकीम रहते हैं जिन्होंने दो मैच खेले लेफ्ट आर्म चाइनामैन और दोनों ही मैचेस में कुल मिलाकर पांच विकेट है। उसके बाद में अरशद इकबाल आते हैं, एक मैच फ्लॉप रहे हैं, एक मैच में सीधे पांच विकेट निकाले। तो ये रहते हैं पाकिस्तान ए की तरफ से जो प्लेइंग इलेवन है। अब देखो इसमें इंपॉर्टेंट कौन कौन से बनते हैं, दोनों ओपनर में से कोई एक आप ले सकते हो, सैम अयूब या फिर साहिबज़ादा फरहान। उसके बाद में ओमर यूसुफ आपके लिए ठीक बनता है, तैयब ताहिर अगर लेना चाहो तो ले लो, नहीं तो कोई दिक्कत नहीं है, ओमर यूसुफ ठीक है। उसके बाद में Qasim Akram as an allrounder, Mohammad Haris wicket keeper के रूप में, मुबाशिर खान एज एन ऑलराउंडर आप यहाँ से पिक कर सकते हो। मोहम्मद वसीम जूनियर को कि भाई उनको वो इंटरनेशनल वाला एक्सपीरियंस है यहाँ पर, ठीक है, एक ये फ़ायदा हो जाता है। बाकी अगर अरशद इकबाल वगैरह ट्राई करना हो तो करो, नहीं तो छोड़ सकते हो।
क्योंकि ज़्यादा प्लेयर पाकिस्तान की तरफ से अच्छे हैं भी नहीं। अब आ जाते हैं भाई अपना नेक्स्ट निकल कर यहाँ से एक, बट इनके पास में ना यहाँ से एक स्पिनर ज़रूर है जो है मेहरान मुमताज़, ठीक है, जो मेरे को जो लगता है वो अच्छा कर सकता है इनकेस अगर खेला तो, ठीक है। लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स है, एक विकेट जीरो विकेट ये हालांकि इनके नाम। बाकी कामरान गुलाम है इनके पास में, जो कि इस टूर्नामेंट के ही रन्स में आपको बता रहा हूँ, ठीक है, इसी टूर्नामेंट में इनको खिलाया गया था। पाकिस्तान ने पिछले मैच में क्या किया, चार प्लेयर चेंज कर दिए थे टीम में, ठीक है, इन चारों को बाहर भेजा, अंदर ले लिया भाई चार अलग प्लेयर्स को। बाकी कामरान गुलाम 31, 63, 15 का स्कोर रहा है। हसीबुल्लाह खान ने 27 और 12 बनाए हैं। उसके बाद में शाहनवाज दहानी भाई पहला मैच तो चले थे, उसके बाद में ये भी दो मैच यहाँ से फ्लॉप ही देखने को मिले। उसके बाद में आते हैं इंडिया ए की तरफ से। देखो नॉर्मली तो वैसे तो ये चार प्लेयर है जो कि यहाँ से बेंच में है, ठीक है। ये चार क्या है कि थोड़ा बैकअप के रूप में होते हैं ना, हमेशा इंडिया बैकअप प्लेयर्स में अनाउंस करते हैं, तो ये चार वो वाले प्लेयर है। ये चार है जो स्कोर में है और आ सकते हैं कहीं ना कहीं। नीतीश रेड्डी है, नीतीश रेड्डी ने इसी टूर्नामेंट के तीन मैच खेले जिसमें एक में दो विकेट था, बाकी दोनों मैचेस के विकेटलेस रहे। आकाश सिंह जो लेफ्ट आर्म पेस है, इनको भी एक मैच खिलाया गया था, विकेटलेस देखने को मिले। प्रभ सिमरन सिंह और प्रदोष रंजन पोल को नहीं खिलाया गया। प्रदोष रंजन पोल आपको पता है अभी इनका जो रिसेंट फॉर्म है वो टी ट्वेंटी का ही है, जो कि टी एन पी एल खेल कर आए थे और बहुत बुरा था। प्रभ सिमरन सिंह का रिसेंट फॉर्म फर्स्ट क्लास का है, जिसमें उन्होंने रन्स काफ़ी ठीक ठाक जो है बना रखे। तो ये रहती है बेंच की। अब इंडिया शायद यहाँ से भाई चांस नहीं लेना चाहिए प्रभ सिमरन या प्रदोष रंजन पोल को अभी टीम में शामिल करके फाइनल मैच में, तो सेम प्लेइंग इलेवन के साथ में वो खेल सकते हैं ये वाला मैच। बाकी उनके बैकअप प्लेयर में देखा जाए मोहित रेडकर, हर्ष दुबे, नेहल वधेरा और स्नेहल पटेल यहाँ से देखने को मिल जाते हैं, ठीक है। वेन्यू की बात करते हैं, और हाँ पाकिस्तान की तरफ से बॉलर्स में बताना भूल गया, तो वो भी आपको एकदम क्लियर कर देता हूँ अभी यहाँ से। तो देखो यहाँ से जो बॉलिंग है ना वो अरशद इकबाल, सुफियान मुकीम, उसके बाद मोहम्मद वसीम है, अमाद भट्ट है, मुबाशिर खान है और उसके बाद में यहाँ से कासिम अकरम है। कुल मिलाकर यही छह बॉलर्स यूज़ होने वाले हैं, जिसमें कि जो ओवर है वो भाई कहीं ना कहीं सब बराबर बराबर आपको डालते हुए दिख सकते हैं, मतलब कि छः से सात ओवर आपको सबके यहाँ से देखने को मिल जाएंगे, ठीक है। अब आते हैं अपना नेक्स्ट निकल कर जो वेन्यू स्टैट्स रहते हैं। तो एक मैच खेला है पाकिस्तान ए की टीम ने इस ग्राउंड पर इस सीजन में, ठीक है, सिर्फ एक मैच, और इंडिया की टीम ने खेले तीन, उन्होंने तीन के तीन जीते हैं। पाकिस्तान ने एक खेला वो हार गए थे, वो भी था अगेंस्ट इंडिया ही। अब मैं आपको वो हेड टू हेड मैच ज़रूर दिखा देता हूँ यहाँ से भाई किसके विकेट थे और किसके नहीं थे उस हेड टू हेड मैच में, ठीक है। तो उसमें यहाँ से अगर आप देखते हो तो भाई पाकिस्तान ने टॉस जीतकर 205 बनाए थे, ठीक है, 48 ओवर में। कसीम अकरम की तरफ से 48 रन थे, साहिबजादा फरहान ने 35 बनाए, मुबाशिर ने यहाँ से 28 रन बनाए थे। और वहीं अगर इंडिया की एक ही तरफ से बात की जाए तो भाई सुदर्शन के 104 आए थे वो टारगेट को चेज करने में। निकिन जोश ने उस मैच में 53 बनाए और यश धुल ने लास्ट में आकर थोड़ा काम पूरा किया और 21 नॉट आउट बनाए थे। विकेट्स की बात की जाए इंडिया की तरफ से हांगर के करके 5 विकेट थे, मानव के यहाँ से 3 विकेट देखने को मिले, पराग ने यहाँ से 1 विकेट निकाला था, एक विकेट यहाँ से निशांत संधू का भी आया था, और वहीं पर 2 विकेट गिरे थे सिर्फ इंडिया के, जिसमें एक मुबाशिर खान और एक यहाँ से मेहरान मुमताज़ का था।
तो ये रहती है भाई पूरी कहानी इनकी दोनों टीम्स की। अब आते हैं अपनी टीम के ऊपर कि अभी जो टीम है वो क्या बन सकती है, ठीक है। टीम में ए वैसे एक दो चेंजेस भी आप कर सकते हो। अब यहाँ से मैंने विकेट कीपर में हैरिस को रखा है, उसके बाद निकिन जोश है, सुदर्शन है, यश धुल को पिक किया हुआ है और यहाँ से मैंने उमर यूसुफ को पिक किया हुआ है, ठीक है। चाहो तो साहिबज़ादा फरहान के साथ में आप यहाँ से जा सकते हो। उसके बाद में मैंने कासिम अकरम है, इनको आप चेंज जरूर कर सकते हो, किसके साथ में, मुबाशिर खान के साथ में, ठीक है, इनको आप चेंज कर सकते हो। बाकी यहाँ से निशांत सिंधु है, उसके बाद में अभिषेक शर्मा को लिख किया, आ, लिया हुआ है मैंने, हंगर केकर को पिक किया हुआ है, मानव सुथर हो गए मेरे पास में, और उसके बाद मैंने यहाँ से लिया मोहम्मद वसीम को। ये हो जाते हैं team captain vice captain, captain Abhishek Sharma और वाइस कैप्टन मैंने किया साई सुदर्शन को। अब वैसे तो मैं बोलूँगा कि ओपनर जोड़ी है, थोड़ा सा रिस्क ज़रूर है कैप्टन वाइस कैप्टन करने में। हाँ, थोड़ा सेफ जाना चाहो तो आप यहाँ से captain Abhishek Sharma, vice captain Nishant Sindhu को भी यहाँ से ट्राई कर सकते हो। काफ़ी अच्छा ऑप्शन ये भी बन जाता है क्योंकि सिंधु क्या है लगातार विकेट निकाल ही रहे हैं हर मैच में, तो आपको पॉइंट्स तो दे ही जाएंगे। और सेम चीज़ यहाँ से मानव सुथर के साथ में, ये थोड़ा सा रिस्की बनते हैं, थोड़ा अलग हटके बनेंगे, बट ट्राई ज़रूर कर सकते हो। और अभिषेक शर्मा सेफ है क्योंकि भाई बैटिंग बॉलिंग दोनों करने वाला है इस वजह से। तो ये जाती है टीम एंड सब चीज़ें। बाकी अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर करना, चैनल को सब्सक्राइब अगर नहीं किया हुआ है तो फटाफट से चैनल को भी सब्सक्राइब कर लो एंड जो बेल नोटिफिकेशन है उसको भी प्रेस करना ताकि आप आगे जाकर कोई भी जो मैचेस की वीडियोज़ है बिल्कुल भी आप मिस ना कर पाओ। बाकी ऑल the best इस मैच के लिए, मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बहुत ही ज़्यादा जल्द।